हेलो स्टूडेंट्स, ये 10th क्लास का जो इंग्लिश की समरी है, फर्स्ट लेसन है ट्रम्प ऑफ सर्जरी। इसको जेम्स हैरियट ने लिखा है, ये राइटर हैं इसके। तो ट्रिकी एक कुत्ता था जो मिसेस पम्परे का प्यारा सा एक पालतू कुत्ता था। तो उसके बारे में है Tricki. Tricki was a little dog. Tricki एक छोटा लड़का, कुत्ता था। His mistress was Mrs Pumphrey. उसकी मालकिन जो है मिसेस पम्परे थी। He had everything of luxury. वैभव की उसके पास हर चीज़ थी। He had different coats for every weather. उसके पास विभिन्न कोट्स थे हर मौसम के लिए पहनने के लिए। He ate ice cream, malt, cod liver oil, wine, brandy and eggs. ये सारी चीज़ें वो खाता था। आइसक्रीम हो गया, वाइन हो गया, ब्रांडी हो गई, एग्स हो गए, ये। He had a number of maid to look after him. उसके पास बहुत सी नौकरानियाँ थी उसकी देखभाल के लिए। अब इतनी चीज़ें खाने के बाद उसकी तो भाई जो है मोटापा उसमें आना ही ज़रूरी था। तो his conditions due to eating too much, बहुत ज़्यादा खाने पर उसकी जो है दशा। ही बिकेम एक्सट्रीमली फैट, बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था। His eyes were bloodshot, उसकी आंखों से जो है खून की जो है वो निशान से दिखने लग गए थे। He could not move, वो गति नहीं कर सकता था। ही बिकेम इनएक्टिव, वो इनएक्टिव हो गया। इनएक्टिव का मतलब होता है एक प्रकार से इधर उधर मूव नहीं करता, बिल्कुल आलसी टाइप से। मिसेस पम्परेज रिएक्शंस, अब मिसेस पम्परे का रिएक्शंस क्या हुआ? She thought that he was suffering from malnutrition. उसने सोचा था कि ये तो कुपोषण का शिकार हो गया, माल न्यूट्रिशन होता है कुपोषण। She started to give him tonic, उसने उसे टॉनिक देना शुरू कर दिया। She gave her too much to eat. अब वो सोचती थी कि बीमार हो गया है तो उसे बहुत ज़्यादा खाना दे दे, तो she gave her too much to eat, बहुत ज़्यादा उसे देने लगी भोजन। It made him very ill, इसने उसे और ज़्यादा बीमार कर दिया। ही स्टॉप्ड ईटिंग, उसने खाना बंद कर दिया। ही केप्ट वोमिटिंग, और वो उल्टी करता रहता था। Mrs Pumphrey called doctor Herriotts, तो डॉक्टर हैरियट्स के वेट जो है वो डॉक्टर था, यानी कि जानवरों का डॉक्टर था। तो ही वाज ए वेट, वेट का मतलब होता है पशुओं का जानवर। He advised her not to give too much to the dog, उसने उसे सलाह दी कि भी इसे ज़्यादा मत खिलाओ। Mrs Pumphrey agreed but she did not follow the rules. Mrs Pumphrey सहमत हो गई मगर उसने इस रूल को फॉलो नहीं किया। Mister Herriot took him with him to the surgery. Surgery अपने अस्पताल में ले गया। यहाँ सर्जरी का मतलब अस्पताल हो गया, क्योंकि उसे हैरियट को पता था भाई अगर इसको यहीं छोड़ा जाए तो इसकी मालकिन इसे खाना देती रहेगी और उसको मना नहीं करेगी, तो इसलिए उसने सोचा इसको अपने अस्पताल में ले चले। हिज एक्टिविटीज़, अब अस्पताल में उसकी एक्टिविटीज़ क्या हुई?
देखिए, he did not give him anything for two days. दो दिन तक तो उसने उस कुत्ते को कुछ भी नहीं दिया। He did not give him any medicine, उसे कोई दवाई भी नहीं दी। He give him food only when he was hungry, वो उसे तभी भोजन देता था जब वो भूखा होता था। He observe his daily progress, और उसकी वो डेली प्रोग्रेस को उसने नोटिस किया, उसे लिखा, जांचा कि हाँ कैसे क्या इसकी एक्टिविटीज़ हो रही है डेली। अब तो डॉग्स एक्टिविटीज़, अब डॉग की क्या एक्टिविटीज़ थी इस दौरान जब उसे भोजन नहीं दिया गया और वैसे ही छोड़ दिया गया, तभी दिया गया भोजन जब उसे भूख लगती थी। तो he did not play with other dogs, उसमें उस अस्पताल में दूसरे कुत्ते भी थे तो वो उनके साथ नहीं खेलता था। He always lay down motionless on the carpet, हमेशा कारपेट पर बैठा रहता था, लेटा रहता था। आफ्टर फ्यू डेज, कुछ दिनों बाद, लेटर बाद में, he started to play with other dogs, उसने दूसरे कुत्तों के साथ खेलना शुरू कर दिया। Now he became active, अब वो चुस्त हो गया। चुस्त होने के बाद मिसेस पम्परेज एक्टिविटीज़, अब जब कुछ दिनों बाद मिसेस पम्परे की जो एक्टिविटीज़ क्या थी, Mrs Pumphrey send eggs and brandy for the dogs. वो सोचती वहाँ कुत्ता भूखा रहेगा, इसलिए उसका अपना प्यार जताने के लिए तो उसे बहुत ज़्यादा चाहती थी, इसलिए उसने अंडे और ब्रांडी उसके लिए भेजे। The writer and other at the surgery, उस अस्पताल में जो लेखक और दूसरे लोग थे, did not give it to the dog, उस उन्होंने इसे कुत्ते को नहीं दिया। They ate all of them, उन्होंने सभी को खा लिया जो भी ब्रांडी या एग भेजे जाते थे। When Mrs Pumphrey came to take Tricki, जब वो ट्रिकी को लेने के लिए आई, शी बिकेम सरप्राइज, वो हैरान हो गई टू सी हिम, उसे देखकर। Now he became an active dog, अब वो एक चुस्त। She thought it was triumph of surgery, उसने सोचा कि ये ट्रम्प ऑफ सर्जरी यानी कि अस्पताल का कमाल है। तो स्टूडेंट्स, आपको ये समरी कैसे लगी? काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में है, तो वन बाय वन सारे जो है मिड टर्म्स का मैं आपको कोर्स इसमें दूंगा, सारी समरीज होंगी। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके क्वेश्चन आंसर जो है इम्पोर्टेंट करवाऊंगा।